तो ये है किला यहाँ का आगरा में, और देखिए भीड़ बहुत ज़्यादा है इस समय। 12 बज चुके हैं। तो अब हम एंट्री ले रहे हैं गेट के अंदर से। बहुत गर्मी हो रही है भैया, बहुत गर्मी है इस समय, तो हाल बुरे हो रखे हैं गर्मी से। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो हम सुबह उठ चुके हैं और इस समय 10:30 हो रखा है। सुबह तो कब का उठ चुके हैं, पर अब नहा धो के तैयार हो चुके हैं निकलने के लिए। तो हम पहले ताज जा रहे हैं और दिनेश भी पहुंच चुका है वैसे रेलवे स्टेशन, वो भी हमें वहीं ताज होटल के वहीं पे मिल जाए, ताज होटल कह रहा हूँ, Taj Mahal पे मिल जाएगा हमें। तो मिलते हैं। और बाकी भाई साहब भी रेडी हो चुके हैं, भाई फ्रेश होने गया हुआ है, अभी आ ही रहा है बस। तो थोड़ी देर और बस फिर हम यहाँ से निकलते हैं। बाकी नाश्ता वास्ता अभी तक किया नहीं है हम लोगों ने फ़िलहाल। नाश्ता हम सोच रहे हैं 12-1 बजे ही कर लें, एक बार में ही कर लें। नहा धोगे तो नहा धो तो लिया, आप कितना नहा धोगे पूरी?
तो पूरी खाएंगे नीचे
अरे वो वहाँ आने वाला है, वेट कर रहा होगा, वहीं खाएंगे एक साथ ही। उसने वो भी तो नहीं खा के आया होगा।
पूछ तो ले उससे कितना टाइम
तो देखते हैं, दिनेश का वेट करते हैं, यहाँ पे खा के चलते हैं, पता चलेगा।
आएगो एकदम रात हो रहा है। हाँ तो लोग पढ़ के आओ बैठ पीछे अभी कहाँ चलो। ये राजा की मंडी आ गई।
अच्छा राजा मंडी आ गई।
हाँ, ये राजा की मंडी।
अच्छा उधर को राजा की मंडी ये मदार से भाग
ये लोगों को बहुत अच्छा है, बहुत
अच्छा।
अच्छा, ये राजा की मंडी का रेलवे स्टेशन है। खाली पूरा सुनसान पड़ा हुआ है
अरे वो तो ऐसे आज छुट्टी का टाइम होगा ना, इंडस्ट्री एरिया पीछे की तरफ से।
पूरा। नहीं वैसे कह रहा हूँ पूरा वीराना पड़ा हुआ है।
जाना नहीं अभी, गाड़ी आने दो, अनाउंसमेंट होने दो, मेन गेट में सब निकल के सब कुछ जाएंगे।
अच्छा एरिया जितना ये अब कवर हो रखा है, सब खुला ही होता था पूरा, मैदान ही मैदान होते थे।
मतलब पहले Taj Mahal देखोगे या किला देखोगे?
पहले बताओ ये आंसू क्या करेगा?
ताज बुला रखा वैसे मैंने उसको, हाँ ताज बुला रखा, ताज ही चलेगा।
ताज, चल ताज ही चलिए।
दिनेश को वहीं बुला रखा ताज पे।
तो आप
तो ये है किला यहाँ का आगरा में, और देखिए भीड़ बहुत ज़्यादा है इस समय, हर जगह पे भीड़ है क्योंकि सैटरडे संडे का टाइम है और भीड़ तो रहती है वीकेंड में। पहले हम जा रहे हैं ताज।
नहीं ये वाला
ये बड़ा है इधर के लाल किले में।
गुम्बद गुम्बद गुम्बद।
तो हम Taj Mahal पहुंच चुके हैं इस समय और भीड़ काफ़ी है फ़िलहाल तो। बाकी दिनेश भी पहुंचने वाला है।
अभी टिकट काउंटर से टिकट लेते हैं। उसके टिकट की लाइन तो बहुत ज़्यादा लंबी है, कैसे करें। टिकट हमारे यहाँ देख रहे हैं कितनी बड़ी लाइन हो रखी है इस समय,
तो आपको Taj Mahal में अंदर जाने के लिए टिकट जो है आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं या फिर ऑफलाइन भी ले सकते हैं।
काफ़ी लंबी लाइन है।
और यहाँ का जो टिकट रेट है वो है 50 रुपये। और अगर आपको मकबरे भी देखना है जो Taj Mahal के अंदर वाला है, तो वहाँ पे जाने के लिए आपको 200 रुपये और पे करने पड़ेंगे, जिसका टोटल यानी 250 के अराउंड होता है पर पर्सन। बाकी आप ऑफलाइन ना लेके लाइन में ना खड़े होना चाहते हो तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। यहाँ बाहर एक बोर्ड लगा होगा जिसमें आप QR code scan कर सकते हैं या उनकी सीधी डायरेक्ट साइट पे विजिट करके वहाँ से टिकट बना सकते हैं अपने।
12 बज चुके हैं और लाइन काफ़ी लंबी है। अभी इसके बाद हम जाएंगे फोर्ट, दूसरा लाल किला जाएंगे इसमें लाल। तो हमारे साथ आ चुका है दिनेश, अभी अभी पहुंचा है ये। और हम लोग फिलहाल एंट्री में खड़े हैं, हमें टोकन तो मिल चुका बड़ी मुश्किल से। और भीड़ देख रहे हो कितना है, बड़ी बहुत लंबी लाइन लगे पड़ी थी टोकन की, इतनी भीड़ थी। इससे अच्छा तो ऑनलाइन कर लेता तो ज़्यादा बेटर था। भीड़ इनकी खुद की ऑफिशियल साइट भी है, आप वहाँ पर से भी जाके ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं। और वैसे आप लोग यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे से भी ले सकते हैं, पर वीकेंड में बहुत भीड़ होती है तो थोड़ा टिकट लेने के लिए आपको लाइन में लगना पड़ेगा। और अभी फ़िलहाल देखिए लाइन कितनी है। मेट्रो सिस्टम है यहाँ, टोकन डालो अंदर घुसो।
भैया को कवर करो, भैया भैया गुस्सा कर रहे हैं, भैया को कवर करो।
कौन भैया
गुस्सा वो आगे आगे वाले भैया को कवर करो। अच्छा
कौन गुस्सा हो रहा है? तो हम तो चेकिंग से निकल आए हैं, चेकिंग हो चुकी है, अब एंट्री करते हैं हम लोग सीधा सीधा। देखा चश्मा एक तो लाया मैं, आगे से याद भी मैं रखूँ इन लोगों के लिए। अब घूमो बिना नॉर्मल चश्मे में घूमो।
एक ही चश्मा था वो भी कौन सा था।
अरे भैया हीरो किसको बनना था? अब हीरो भी बनना है और चश्मा भी याद नहीं रखना है यार, हद कर रहे हो। टोकन खो जाने पे, नष्ट हो जाने पे इतना इतना भैया नहीं दे रहे हम। हाँ यार एक फ़ोटो क्लिक करनी पड़ेगी।
तो आपका फोन अच्छा है इसका।
तो अब हम एंट्री ले रहे हैं गेट के अंदर से और सामने Taj Mahal है, तो आपको दिखाते हैं बाकी।
ये है दक्षिणी द्वार तो मकबरा।
तो हम किले के गेट के अंदर आ गए हैं और इसके पार जो है ताजमहल है। तो फ़िलहाल यहाँ पे सीढ़ियाँ दिख रही हैं दोनों तरफ, तो ये सैनिक यूज़ किया करते थे इसको जब किले के ऊपर जाके, यानी जो किले का जो गेट है इसके ऊपर जाके वहाँ पहरेदारी करनी होती थी, तो वो यहीं से होते हुए जाते थे ऊपर को, ताकि दूर से आने जाने वालों को देख सके वो।
ये है दक्षिणी द्वार मकबरा। बहुत गर्मी हो रही है भैया, बहुत गर्मी है इस समय, तो हाल बुरे हो रखे हैं गर्मी से। तो ये है सामने ताजमहल। अपने मोबाइल से भी
ताजमहल की हिस्ट्री तो आप सबको पता ही होगा, जैसे कि ताजमहल 1631 में शुरू हुआ था बनना और 1653 में इसका निर्माण यानी कंप्लीट हो चुका था पूरा। और इसको Shah Jahan ने मुमताज़ जी के लिए बनाया था, जो कि उनकी तीसरी बीबी थी। और इसको ताजमहल को बनाने के लिए 20,000 मजदूरों ने काम किया था इसमें, जिसके बाद उनका हाथ काट दिया गया था जैसा कि कहा जाता है। पर कुछ इतिहासकार ये भी कहते हैं कि ये सब अफवाहें थी, 20,000 मजदूरों का हाथ नहीं काटा गया, क्योंकि बोला जाता है कि इसके अलावा उन्होंने और भी कई ऐसे ऐतिहासिक इमारतों में उन्होंने अपना योगदान दिया था। तो ये इस बात शायद अफवाह भी हो सकती है। Shah Jahan की एक अपनी इच्छा थी कि ताजमहल के बाद वो अपने लिए एक काला ताजमहल बनाए, यानी ब्लैक ताजमहल बनाए, पर ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि जो उनके बेटे औरंगजेब थे उन्होंने उनको कैद कर लिया था और उनकी हुकूमत बदल दी थी, तो जिस वजह से उनका ये सपना सपना ही रह गया। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि कहा जाता है कि कुतुब मीनार इंडिया का सबसे ऊंची इमारत में से एक कही जाती है, पर गवर्नमेंट के रिकॉर्ड के हिसाब से जो ताजमहल की ऊंचाई है वो कुतुब मीनार से 5 फीट ऊंची है। तो फिलहाल आप कह सकते हैं कि ताजमहल इंडिया में सबसे ऊंची इमारत है।
तो हम एकदम ताज के सामने खड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। और हम यहाँ पे, हमने अंदर की टिकट नहीं ले रखी है मकबरे की, तो हम यहीं बाहर बाहर से घूमेंगे इसके। और जमुना जी भी आपको दिखाऊंगा, नदी साथ में ही है। बाकी इस समय मौसम बहुत धूप हो रखी, धूप अभी काफ़ी धूप हो रखी थी तेज़, पर फिलहाल इस समय थोड़ा सा मौसम ठीक हो रखा है, पर पसीने से हालत बुरी हो रखी है। गर्मी तो है ही, उमस भी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे।
आप जो सामने देख रहे हैं Taj Mahal के जो मीनारें हैं, इसके बगल में चार मीनारें जो लगी पड़ी हैं, तो ये सीधी मीनारें नहीं हैं, ये टेढ़ी मीनारें दिख रही होंगी आपको थोड़ी बहुत, क्योंकि इसको बनाया ही कुछ इस तरीके से था कि अगर कभी भी अर्थक्वेक या जो भी बिजली गिरती है, जिसकी वजह से अगर कभी भी इसमें नुकसान होता है तो ये गुंबद के ऊपर ना गिरे, ये उसके अपोजिट डायरेक्शन में गिरेगी, ताकि उस जो Taj Mahal है उसको कभी भी नुकसान ना हो। तो ऐसी चारों मीनार जो आप देखेंगे सबका जो बनाया गया है उसको थोड़ा सा तिरछा बनाया गया हुआ है। जो Taj Mahal है इसका कलर दिन में 2-3 बार चेंज भी होता है। तो जैसे कि मॉर्निंग में अगर आप इसको देखेंगे तो ये गुलाबी कलर का दिखेगा, और दिन में या शाम के टाइम पे देखेंगे आप तो ये है जो दिखेगा दूधिया कलर का दिखेगा एक तरीके से। और आप इसको रात के टाइम में देखेंगे, चांदनी टाइम में, तो ये काफ़ी सुनहरा कलर का दिखता है, ऐसा लोग बोलते हैं। गवर्नमेंट डेटा के अकॉर्डिंग Taj Mahal को देखने के लिए पूरी दुनिया से 12,000 लोग पर डे आते हैं। Taj Mahal से पहले अगर हम इतिहास में जाएं तो यहाँ पे एक शिव मंदिर हुआ करता था जिसका नाम तेजोमालय करके था। इसको जो राजा थे समुद्रगुप्त, उन्होंने बनवाया था।
आपने अगर मकबरे के अंदर भी जाके देखना है तो टिकट काउंटर यहाँ सामने लगा पड़ा हुआ है, आप टिकट काउंटर यहाँ से भी ले सकते हैं। और वो है मकबरे के लिए अंदर जाने के लिए एंट्रेंस। हम वहाँ नहीं आएंगे, हम फिलहाल यहाँ से ही होते हुए निकलेंगे। इधर जमुना जी होते हुए देखते हुए निकलेंगे पीछे की तरफ को।
शोधकर्ताओं का मानना है कि ताज के नीचे 1000 से भी ज़्यादा रूम है, और साथ में ये भी बोलते हैं कि ये जितना ऊपर है उतना ही ये नीचे की भी ओर है। Taj Mahal के नीचे 22 दरवाजे ऐसे हैं जिनको आज तक खोला नहीं गया हुआ है, और कहा जाता है कि अगर इसको खोल के देखा जाए तो वहाँ इतिहास के बड़े बड़े राज खुल जाएंगे, जिससे देश में दंगे भी फैल सकते हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट इसको अलाउ नहीं करती है कभी भी उन दरवाज़ों को खोलना।
तो हम इस समय जमुना किनारे, आप देख सकते हैं जमुना जी है ये।
आप ये देखिए यमुना जी, ये करीबन 6 से 7 किलोमीटर लंबी है यहाँ पे जो यमुना जी दिख रही है, तो काफ़ी अच्छी है यहाँ से और काफ़ी अच्छा व्यू भी आ रहा है इधर से। तो यहाँ पर से आगरा का लाल किला भी दिखता है जो हमारे लेफ़्ट साइड में है। बाकी आप यमुना जी का व्यू देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है यहाँ से। Taj Mahal के दोनों तरफ आप अगल बगल देखेंगे तो ये मस्जिदें बनाई गई हैं यहाँ पे। तो यहीं पर ही लोग जो भी थे नमाज वगैरह किया करते थे अपना। एक इधर की साइड को है और आपको एक Taj Mahal की दूसरी साइड को दिखेगा।
की तरफ को गेट था, फ्रंट साइड को।
वो क्या है वो ऐसी है।
हम अब बाहर जा रहे हैं यहाँ से और टाइम हो चुका 1:15। अभी हमने दूसरा फोर्ट पे भी जाना है एक और उसके बाद बाज़ार वाजार भी जाना है। तो पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा हमें यहाँ पे, देखते हैं क्या होता है।
टोकन हो गया तो 10 रुपये।
टोकन हो गया तो आप ही दोगे पैसे, और कौन देगा।
वो कोई बात नहीं है, वो तो
अब चलना है, किला देखना है।
घर चलना है, अब घर चलना है, ठीक घर चलना है।
अरे वृंदावन चलना है, वृंदावन
क्या जो मार्केट वृंदावन में भीड़ बहुत है कल भी थी, आज भी
आज भीड़ बहुत है, पता नहीं वहाँ काफ़ी घुसने में कहीं हालत ख़राब ना हो जाए। कल भी हम लोग मथुरा से वापस आए हैं इसी चक्कर में।
अरे
साले इतना भयंकर लोग रोडों में सो रहे थे वहाँ बाहर, होटल ही नहीं मिल रहे थे, सारे फुल थे होटल वहाँ पे।
होटल में तो फिर वो और रिसेप्शन में सो रखे थे।
रिसेप्शन में भी वो भी गद्दा लगा, गद्दा ले लेके लेडीज़ों के लिए तो बुरा हाल हो रखा था वहाँ पे।
और वो करता मैं ले चलो, मैं ले चलो।
सॉरी। तो हम लोग जा रहे हैं बाहर की तरफ को। अब ताज का हो गया पूरा व्यू।